Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. दोस्तों, डिलीवरी के बाद कुछ वजह ऐसी हो जाती है जिनकी वजह से ब्रेस्ट में दूध नहीं बन पाता है। तो कौन सी ऐसी प्रॉब्लम होती हैं जिसकी वजह से ब्रेस्ट के अंदर दूध नहीं आ पाता है और इसका क्या सॉल्यूशन होता है, चलिए आज के इस वीडियो में कुछ इसी टॉपिक पर बात करते हैं। उम्मीद करूँगी आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। दोस्तों, आज आपको मेरी आवाज़ कुछ बदली बदली लग रही होगी। दोस्तों, आज मेरा गला ख़राब है, खांसी हुई हुई है, तो इस वजह से आपको मेरी आवाज़ चेंज लग सकती है। अगर आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, कहा जाता है कि बच्चे के जन्म के साथ ही उसकी माँ का भी नया जीवन शुरू होता है, जिसके लिए वो काफ़ी उत्साहित भी रहती है। बच्चा पैदा होने के साथ ही माँ के स्तन में दूध आ जाता है और जिसे हम breast milk कहते हैं, और बच्चा उस दूध को पीने लगता है। परंतु दोस्तों, बहुत सारी ऐसी महिलाएं होती हैं जिनकी ब्रेस्ट में बच्चे के जन्म के बाद भी दूध नहीं आ पाता है। तो उनके पीछे के कौन-कौन से रीज़न होते हैं? सबसे पहला होता है दोस्तों ग्लैंडुलर टिश्यू। देखिए, ये समस्या ज़्यादातर पहली बार माँ बनने वाली महिलाओं के साथ होती है। इस स्थिति में दूध नलिकाएं ठीक से नहीं बन पाती हैं, जिससे दूध की आपूर्ति रुक जाती है। दूसरी और तीसरी प्रेगनेंसी के दौरान ये स्थिति ठीक हो जाती है। अपने दूध नलिकाओं को उत्तेजित करने के लिए हमेशा ये सलाह दी जाती है कि अपने बच्चे को अपने निप्पल चूसने दें, जिससे दूध का उत्पादन बढ़ जाता है। याद रखें, अधिक चूसने का अर्थ है अधिक दूध, क्योंकि पर्याप्त दूध का उत्पादन करने के लिए स्तनों की उचित बच्चे को सक करना बहुत ज़रूरी होता है। ये आपने सुना होगा कि जितना ज़्यादा बच्चे ब्रेस्ट सक करते हैं उतना ज़्यादा जो हार्मोन्स हैं वो चेंज होते हैं और उतना ज़्यादा ही breast milk बनता है। तो अपने बच्चे को ब्रेस्ट अच्छे से सक करने दें। दूसरा है दूध ना आने का रीज़न दोस्तों हार्मोनल प्रॉब्लम। देखिए, दूध का उत्पादन तब होता है जब हार्मोन आपके स्तन को संकेत देते हैं। इसलिए यदि आपके हार्मोन्स ही ख़राब हैं तो आपके दूध की आपूर्ति रुक सकती है। P C O S, P C O S, diabetes और कम थायराइड जैसी स्थिति में ब्रेस्ट में दूध पैदा करने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। देखिए, अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम आपको है तो हो सकता है आपका breast milk कम आए। तीसरा रीज़न होता है दोस्तों ब्रेस्ट की सर्जरी। देखिए, ब्रेस्ट की अगर कोई भी सर्जरी हुई है, फाइब्रॉइड हो गया है ब्रेस्ट में, जो दूध नलिकाओं को प्रभावित कर सकता है। कितने दूध का उत्पादन होता है ये सर्जरी की जटिलता पर निर्भर करता है। आजकल फैशन के चलते निप्पल पेयरिंग करवाने लगे हैं लोग, जबकि निप्पल पेयरिंग भी स्तन में दूध उत्पादन पर नेगेटिव इफेक्ट डालता है। नेक्स्ट है गर्भ निरोधक गोलियां। देखिए, स्तनपान के दौरान गर्भ निरोधक लेना भी स्तन के दूध के उत्पादन को प्रभावित कर सकता है। हालांकि ऐसा हर महिला के साथ नहीं होता है, लेकिन ये गोलियां हार्मोनल संतुलन को ज़रूर इफेक्ट करती हैं, जो दूध की आपूर्ति को बदल देती हैं। तो इस बात का भी आपको बहुत अधिक ध्यान रखना है।
लेबर के दौरान अगर आपने दवाओं का सेवन किया है तो उससे भी आपकी बॉडी पर काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है। कभी-कभी लेबर के दौरान महिलाओं को ऐसी दवाएं दी जाती हैं जो उनके दूध के प्रोडक्शन को काफ़ी प्रभावित कर सकती हैं। ये दवाइयाँ श्रम को प्रेरित करने के लिए दी जाती हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि कुछ समय के लिए ही दूध की आपूर्ति रुकती है, उसके बाद बिल्कुल ठीक हो जाती है, क्योंकि दूध की आपूर्ति दवाओं पर निर्भर करती है और जैसे ही दवाएं आपकी बंद होती हैं दूध वापस से अच्छे से आने लगता है। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।